Welcome back in this video. क्या रद्द होगी झारखंड सीजीएल परीक्षा? हाईकोर्ट में याचिका दायर, 14 अक्टूबर को आयोग की अहम बैठक। जी हाँ दोस्तों, एक बिग अपडेट बिग न्यूज के साथ में उपस्थित हूँ। क्या है अपडेट, आइए देखते हैं इस वीडियो में। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। झारखंड सीजीएल परीक्षा का paper leak मामला अब हाईकोर्ट पहुंच गया है। paper leak का आरोप लगाते हुए हाईकोर्ट में याचिका दायर की गई है। इसमें परीक्षा रद्द करने की मांग की गई मांग की गई है। साथ ही मामले की जांच सीबीआई या ई कोर्ट के सेवानिवृत्त जज की कमेटी से कराने का आग्रह किया गया है। कर्मचारी चयन आयोग की स्नातक स्तरीय संयुक्त परीक्षा जेएसएससी सीजीएल के खिलाफ हाईकोर्ट में याचिका दर्ज की गई है। ओर से या, दायर याचिका में सीजीएल परीक्षा में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए इसे रद्द करने की मांग की गई है। याचिकाकर्ता ने पूरी प्रक्रिया की जांच सीबीआई या हाईकोर्ट के सेवानिवृत्त जज की कमेटी से जांच कराने का आग्रह किया है। याचिकाकर्ता ने दावा किया है कि उसके पास 21 और 22 सितंबर को ही सीजीएल परीक्षा में गड़बड़ी के सबूत हैं। इसमें पिछली कक्ष परीक्षा के कई प्रश्न हूबहू दोहराए गए थे। साथ ही प्रश्न पत्र जिस कवर में रखे गए थे उसका सील भी टूटा हुआ था। इसकी जानकारी भी उसी समय दी गई, लेकिन परीक्षा ली गई। तीन लाख से ज्यादा ने दी थी सीजीएल परीक्षा। 21 और 22 सितंबर को इस झारखंड सीजीएल परीक्षा का आयोजन प्रदेश में 823 परीक्षा केंद्रों पर किया गया था। इसमें तीन लाख से अधिक अभ्यर्थी शामिल हुए थे। राज्य सरकार ने बिना किसी धांधली के परीक्षा कराने के लिए इंटरनेट सेवा भी बंद करा दिया था, लेकिन परीक्षा के बाद अभ्यर्थियों की ओर से परीक्षा में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए इसे रद्द करने की मांग की जा रही है। परीक्षा की रिपोर्ट पर आयोग करेगा बैठक। झारखंड सीजीएल परीक्षा में हुई अनियमितताओं की जांच रिपोर्ट पर झारखंड कर्मचारी चयन आयोग 14 अक्टूबर को बैठक करेगा। आयोग के अध्यक्ष जांच कमेटी की रिपोर्ट पर चर्चा होगी। इसके आधार पर परीक्षा का फैसला लिया जाएगा। आयोग अपने फैसले से राज्यपाल और सीएम को भी अवगत कराएगा। क्या रद्द होगी झारखंड सीजीएल परीक्षा? हाईकोर्ट में याचिका दायर, 14 अक्टूबर को आयोग की अहम बैठक। यह था बिग न्यूज बिग अपडेट इस वीडियो में। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल then take care, thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।